दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel Farming Knowledge पर। आशा करते हैं बेहतर होंगे, मछलियों का देखभाल अच्छे तरह से कर रहे होंगे दोस्तों। और आपको धन्यवाद दे देते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, वीडियो को लाइक करने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद है दोस्तों, बहुत प्यार मिल रहा है आपका। तो चलिए आज हम एक नया टॉपिक लेकर के, नया मछली लेकर के आए हैं, उसी के बारे में आपको कुछ रोचक जानकारी देने का प्रयास करते हैं भाइयों। तो हम आपको बताते हैं किस मछली के बारे में हम आपको रोचक जानकारी देने का बात बता रहे हैं। वह है अमूर कार्प मछली। अमूर कार्प मछली के बारे में हम विशेष जानकारी आज आपको देंगे, आपके साथ शेयर करने का प्रयास करते हैं। जो भी जानकारी है मेरे पास सारा आपको देते हैं। तो जैसा कि हो सकता है आपको पता हो, बहुत सारे लोग जो भी वीडियो देख रहे हो, सुन रहे हो, अमूर कार्प का पालन कर रहे होंगे, लेकिन सारे के सारे लोग अभी तक नहीं शुरू किए होंगे किसी कारण से, या तो उनको बीज उपलब्ध नहीं हुआ होगा। बहुत सारे लोग हैं जिनको जानकारी नहीं हुआ होगा। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि जानकारी तो है लेकिन हमको बीज उपलब्ध नहीं हो रहा है। तो ये नई मछली है, हर जगह अभी पूरे देश में फैलाव नहीं हुआ है इसका। पूरे देश में तो फैलाव हो गया है, सारे इलाकों में अभी इसका पालन नहीं हो रहा है किसी किसी कारण से, खास करके बीज की अनुपलब्धता के कारण बीज नहीं मिल पाता है सारे लोगों को। इसी के कारण अभी सारे लोग इसका पालन करना आरंभ नहीं किए हैं। तो अगर आपको बीज लेने में दिक्कत होगा तो हमसे संपर्क कीजिएगा समय पर, जून जुलाई के टाइम में। उस समय चूँकि अभी तो बीज डालने का समय ख़त्म हो गया है, ठंडी आ गया है, ऐसे भी ठंडी के दिनों में मछलियों का ग्रोथ नहीं होता है। अब तो नए सीजन में ही पालन करना ज़्यादा बेहतर रहेगा, लेकिन जानकारी आपको मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा है। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। जो भी बंधु अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अमूर कार्प मछली को मछली पालन के क्षेत्र में दोस्तों हम क्रांतिकारी परिवर्तन मान सकते हैं। यह बहुत ही क्रांतिकारी मछली है। तो हम आपको बता दें कि यह जो है, जैसे तीन चार मछलियों का अपने वैज्ञानिकों द्वारा जेनेटिकली इम्प्रूव किया गया है, उसमें यह अमूर कार्प मछली आता है। इसको हम आपको बता दें कि ये जो पहले हम लोग पालन करते थे या अभी भी कर रहे हैं कॉमन कार्प, उसी का इम्प्रूव किया हुआ वैरायटी है यह अमूर, इसको अमूर कार्प नाम दिया गया है दोस्तों। वही कॉमन कार्प का बहुत ही अच्छा रूप है यह अमूर कार्प। यह केंद्रीय मीठा जल जीव पालन संस्थान भुवनेश्वर उड़ीसा से विकसित की गई है। कॉमन कार्प के बाद इसको अमूर कार्प के रूप में विकसित किया गया है दोस्तों। ये हम आपको जानकारी देना चाह रहे हैं। ठीक है दोस्तों, अब हम चलिए इसके बारे में और जानकारी देते हैं। यह अमूर कार्प मछली बेहतर स्वाद के साथ साथ इसका बढ़वार भी बहुत अच्छा है। इसका गोल्डन कार्प यानी कि कॉमन कार्प, कहीं कहीं इसको गोल्डन कार्प भी बोला जाता है, इसलिए हम गोल्डन कार्प बोल दिए। हो सकता है आपके इलाके में गोल्डन नहीं बोला जाता हो। कॉमन कार्प का बढ़वार भी अच्छा था, उससे कई गुना ज़्यादा बढ़वार इस Amur carp का है। तो हम सलाह देते हैं आप लोगों को दोस्तों कि Amur carp का पालन कीजिए, कॉमन कार्प का पालन न कीजिए। और दूसरा, कॉमन कार्प में एक परेशानी ये होता था कि आपके तालाब में बहुत ज़्यादा बच्चा दे देती थी। जो बच्चा तालाब में देती थी वह बच्चा का ग्रोथ बहुत अच्छा नहीं हो जाता था। बहुत सारा दाना खिलाने के बावजूद उसका बच्चा आपके तालाब में ग्रोथ अच्छा से नहीं कर रहा, कर पा रहा था। इसीलिए Amur carp का विकास किया गया है। और यह Amur carp जो है दोस्तों, इसका बढ़वार जो है एक वर्ष में Amur carp मछली दो के जी का हो जाती है। एक वर्ष में ही यह मछली दो के जी का आपके तालाब में हो जाएगी। इस मछली के डिमांड के कारण ही, डिमांड का कारण यह है कि एमिनो एसिड इसमें बहुत ज़्यादा पाया जाता है, जो मनुष्य के लिए, हम लोगों के लिए जो भी मछली का डिमांड करते हैं, जो उपयोग में लाते हैं मछली को, तो उनके स्वास्थ्य के लिए यह बहुत ही उपयोगी मछली है दोस्तों। यही कारण है इसका कि डिमांड बहुत ज़्यादा है। और अब हम आपको कुछ और जानकारी देते हैं कि इसका भोजन क्या सब है। हम अगर पालन करते हैं तो इसको भोजन क्या हम कराएं। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता ही होगा, कॉमन कार्प को जो आप भोजन खिलाते थे, जैसे चलिए हम बता ही देते हैं कि कॉमन कार्प सरी गली चीज़ों को खाती थी। यह निचले स्तर में, सब तालाब के सबसे निचले स्तर में निवास करती है यह मछली। वहीं पे जो इसको खाना वाना मिलता है उसी को खा करके Amur carp भी अपना ग्रोथ को बढ़ाती है। उसमें प्लैंकटन वगैरह का भी ये अपने भोजन के रूप में लेती है प्लैंकटन को। और दूसरा है कि आप बहुत ज़्यादा अगर प्रभाव इसका लेना चाहते हैं तो यह फ्लोटिंग फीड जो मार्केट में आपको मिलता है, फैक्ट्री मेड फीड, उसमें लागत तो अधिक लगता है आपको, लेकिन वह बहुत बड़े ही अच्छे चाव से खाती है उसको। नहीं तो दूसरा भोजन जो भी आप आईएमसी को देते हैं उस तरह का इसको भोजन दें, जैसे सरसों की खली, आप राइस ब्रान, गुड़ वगैरह या गोबर, गाय का गोबर, जिस तरह से आप छिड़काव अपने तालाब में करते हैं, तो आप फैक्ट्री मेड फीड नहीं भी देंगे तो आपका काम चल जाएगा। लेकिन अगर फैक्ट्री मेड फीड देते हैं, फ्लोटिंग फीड, उसमें भी फ्लोटिंग फीड, तो बहुत अच्छा इसका प्रभाव आप लेंगे। साल में दो किलो का साइज हो जाएगा। चलिए अब दोस्तों हम बता देते हैं कि इसके लिए तालाब किस तरह का चाहिए। तो सबसे उत्तम तालाब है एक एकड़ का तालाब हो या उससे बड़ा भी तालाब हो तो कोई दिक्कत नहीं है। हाफ एकड़ के तालाब में भी हम बड़े ही अच्छे ढंग से इसका पालन कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं होगी। किसान भाइयों, आप लोगों को अगर आप निराश नहीं होइए कि हमको एक एकड़ का तालाब नहीं है, हाफ ही एकड़ का तालाब है, तो उसके लिए भी कोई आपको चिंता करने की बात नहीं है। हाफ एकड़ के तालाब में भी इसका पालन आप अच्छे तरह से कर पाएंगे और इसका डिमांड बहुत ही अच्छा है। अब हम बताते हैं कि एक एकड़ के तालाब में आपको इसका बीज कितना डालना पड़ेगा। तो आप चूँकि यह तालाब के सबसे निचले तली में निवास करती है, वहीं से अपना भोजन ग्रहण करती है, तो आपको एक मछली ऊपर के तली के लिए आप पालन करना पड़ेगा, एक बीच के तली के लिए पालन कर लें। बीच के लिए आप रोहू का पालन करें या जयंती रोहू का पालन करें या फिर ग्रास कार्प का पालन करें। ऊपरी तली के लिए आप कतला का पालन कर लें या हाइब्रिड कतला कतला आता है या जीआई कतला, उसका पालन करें।
और निचले तली के लिए इसका पालन करें तो उस परिस्थिति में आप अपने एक एकड़ के तालाब में 2000 Amur carp का बीज डालें। यह तालाब आपके तालाब में अंडा नहीं देगी दोस्तों। और अब हम आपको बात करते हैं रेट का कि आपका क्या रेट मिलेगा, डिमांड कैसा है। तो डिमांड बहुत ही अच्छा है। अब रेट की बात हम करें तो यह आपको तीन सौ रुपये के जी और मेरे मार्केट में तो तीन सौ रुपये के जी इसका रेट मिलता है। आपके मार्केट में क्या है आप पता करके जिस समय आप हार्वेस्टिंग कराएंगे, सेल करने के टाइम में आप रेट पता कर लेंगे। तीन सौ के आसपास आपको रेट मिल जाना चाहिए दोस्तों। बढ़वार बहुत ही अच्छा है। और एक सबसे रोचक चीज़ हम आपको बताते हैं, कॉमन कार्प का जो हम पालन करते थे और Amur carp के बारे में दोनों में क्या अंतर है वो हम बताते हैं। यह कॉमन कार्प का हाइब्रिड है। हम तो पहले ही बता दिए हैं कि कॉमन कार्प का हाइब्रिड है Amur carp. Common carp का डिमांड बहुत कम है दोस्तों। कारण उसका है कि उसके पेट में बहुत अधिक गंदा चीज़ सब निकल जाता है उसके पेट से। मार्केट से जब लोग खरीद करके ले जाते हैं तो आउटपुट उनको खाने योग्य वस्तु को बहुत कम मिलता है। लेकिन Amur carp में वैसा चीज़ नहीं है, जो भी ले जाते हैं उनको फ़ायदा ही होता है। तो इसके कारण Amur carp का डिमांड बहुत अधिक है दोस्तों। तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि कॉमन कार्प का पालन न करें। आपको अगर बीज उपलब्ध हो जाता है Amur carp का दोस्तों, तो आप Amur carp का ही पालन करें अपने तालाब में। आप आईएमसी के साथ रोहू, कतला और मृगल का पालन न करें, आप Amur carp का निचले स्तर के लिए पालन करें। जैसे जनरली लोग अपने तालाब में आईएमसी, रोहू, कतला और मृगल पालते हैं। मृगल का ग्रोथ बहुत अच्छा नहीं होता है और रेट तो मिल जाता है मृगल का भी, लेकिन उसके जगह पर आप Amur carp अपने तालाब में अवश्य डालें, आपको अच्छा प्रॉफिट होने वाला है दोस्तों। तो हम आशा करते हैं कि वीडियो से आपको अच्छा कुछ जानकारी मिला होगा। अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों।